Hi everyone, good morning, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, हो गई ये नई सुबह, नई शुरुआत और vlog की भी शुरुआत। तो सुबह के बजे है करीबन नौ, साढ़े नौ बजे है। चाय नाश्ता हो चुका है हमारा, सुबह का टिफ़िन वगैरह जो भी होता है वो हो चुका है। और यहाँ पे मैं अपनी आलमंड जो खानी बाकी रह गई थी वो खा रही हूँ और यूँ ही छोटे मोटे से काम कर रही हूँ। विंडो के पास खड़ी थी तो नज़र गई तो यहाँ पे थोड़ी डस्ट थी, पर एक्चुअली ये डस्ट बाहर की साइड थी तो वो तो मैं क्लीन कर नहीं सकती। वो बिल्डिंग मेंटेनेंस वाले हैं, वो दो चार महीने में एक आध बार करवाते हैं क्लीन। बाकी अंदर का मैंने कर लिया, पर बाहर के दाग थे वो तो नहीं गए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे मैं कुछ लिस्ट बना रही थी, मुझे ग्रॉसरी ऑर्डर करनी थी, कुछ छोटी मोटी सी चीज़ें ख़त्म होने वाली थी। हर वीक में चीज़ें आती रहती है। अब आ गई हूँ किचन में। यहाँ पे मैंने राइस भिगो के रख दिए, थोड़ी देर पहले आई थी किचन में, और चिकन भी क्लीन करके पानी में रख दिए। बहुत ठंडा है, फ्रीज़र में से निकाला है तो। अब यहाँ पे चिकन के लिए मुझे पुलाव बनाना है, उसके अनियन तो मैं कट कर चुकी हूँ, और ये अनियन मैं कट कर रही हूँ सिरके वाली बनाने के लिए, और बीटरूट भी कट कर लिया है। सोचा साथ में ही कट कर लेती हूँ, लगे हाथ साथ में रो लेते हैं प्याज कट करने में, और कचरा भी साथ में निकल जाए, हाथ भी फिर से मतलब अनियन वाले ना करने पड़े। तो इसमें मैंने आधा कप जितना विनेगर डाला है, डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, करीबन आठ दस छोटी छोटी प्याज ली है मैंने, और यहाँ दो डेढ़ ग्लास जितना पानी डाल रही हूँ मैं। आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। लास्ट टाइम मैंने बनाया था, इसका वीडियो भी शेयर किया था, बट तब मैंने गर्म पानी में बनाया था, वो मैंने पहली बार ट्राई किया था। ये वाला तो सिंपल मैं हर बार बनाती हूँ। तो उसमें मैंने कुछ हरी मिर्च, अदरक वगैरह भी डाला था। यहाँ पे बीट रूट के टुकड़े डाले हैं, विनेगर, नमक और पानी डाला है प्याज में, और ज़रा सी मैं शुगर डालूँगी, छोटी सी आधी चम्मच, एक खटास को बैलेंस करने के लिए। एक टेंगी जो टेस्ट होता है विनेगर का, नमक का, उसमें थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगा। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, जो शुगर नमक सब है उसको अच्छे से अंदर मिक्स हो जाए तब तक। अब इसको भर लेंगे कोई भी टाइट जार में। बट देखिए मेरा माइंड कहाँ है, मैं काम कर रही हूँ। मैंने छील के प्याज बना दिया, बट मैंने कट्स तो लगाए ही नहीं थे प्याज में। तो फिर मेरा ध्यान गया मिक्स करते टाइम, तो फिर अभी मैं उसमें कट्स लगा रही हूँ। कट्स इस तरह से लगाने हैं कि प्याज अलग ना होए, बट उसको दो साइड से कट लगाने हैं। देखिए जैसे हम प्लस का साइन बनाते हैं, क्रॉस बनाते हैं, उसी तरह से। तो सारी प्याज में इस तरह से मैं कट्स लगा रही हूँ। ये प्याज बहुत ही अच्छी लगती है, मेरे बेटे को खास करके बहुत पसंद है, पर फ्रेशली बना के हम लोग खाते हैं, मतलब इतना एक वीक चल जाएगा, फिर एक वीक के बाद मैं फिर से बना दूँगी। ज़्यादा नहीं बनाती हूँ, फिर बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाती है तो अच्छी नहीं लगती है।
ताज़ा ताज़ा बना के खाने में अच्छी लगती है। तो देखिए बहुत ही इजी है पर बहुत ही अच्छी लगती है दाल चावल के साथ या कोई भी चीज़ के साथ, पराठों के साथ, लंच में, डिनर में। तो इसको पैक करके रख देंगे। ये खाने लायक वैसे 24 घंटे में हो जाती है, बट हम लोग तो उसको तुरंत खाना स्टार्ट कर देते हैं। आज भी खाया था साथ में, पुलाव के साथ में भी हमने। तो रेडी है हमारी जो रेस्टोरेंट में मिलने वाली खट्टी चटपटी सी जो सिरके वाली प्याज है वो। तो उसको साइड में रख देते हैं और आगे के काम में चलते हैं पुलाव बनाने में। तो Chicken Pulao वैसे कोई स्पेशल रेसिपी नहीं है, बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ मेरे चैनल पर, पर फिर भी ऐसे ही मैं बता देती हूँ। तो ऑयल ले लिया है, उसमें मैंने कुछ खड़े गरम मसाले मतलब एक दो तेज के टुकड़े लिए हैं, एक दो लौंग और एक दो कलिंग काली मिर्च लिए, जीरा डाला है। और अब मैं ये लंबे लंबे कटे हुए प्याज डाल दूँगी। मैं ज़्यादा तामझाम नहीं करती हूँ अपने कोई भी खाने में, लंच डिनर कुछ भी हो, बस सिंपल तरीके से बनाती हूँ। तो यहाँ पे प्याज जल्दी से भुने उसके लिए थोड़ा सा सॉल्ट डाल दिया है और प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए उसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा कुटा हुआ Garam Masala, मतलब यहाँ पे मैंने दो तीन चक्र फूल जो स्टार एनिस होते हैं वो और दो तीन ब्लैक पेपर को पीस लिया था। अब यहाँ पे हमें डालना है बहुत सिंपल बेसिक मसालों के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। हरी मिर्च यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि हमारे घर में बच्चा भी है खाने वाला, तो छोटी एक डेढ़ चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। मिला लेंगे अच्छे से। और अब डालूँगी मैं फ्रोज़न वाले जो पीस और कैरेट होते हैं वो पानी में डिप करके मैंने क्लीन करके रख दिया था। अब डालेंगे जो कश्मीरी रेड चिली पाउडर एक डेढ़ चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी। अभी यहाँ पे भी मेरा माइंड थोड़ा सा एबसेंट माइंड जैसा था, मुझे बनाना था बिना हल्दी के लाल मिर्च के एकदम वाइट वाला, बट फिर भी मैंने रूटीन के मसाले सारे डाल दिए। फिर मुझे ख्याल आया कि मुझे येलो वाला मतलब ये वाला पुलाव नहीं बनाना था, वाइट वाला बनाना था। पर खैर अब जो भी है मसाले डाल दिए हैं। अब Chicken डाल के मसालों के साथ ही अच्छे से भून लेंगे Chicken को भी, क्योंकि मैरिनेट नहीं किया है हमने इसको, कुछ सिंपल ही बना रही हूँ। तो मसालों के साथ एक दो मिनट तक भूनने से उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसके साथ Chicken को भूनने के बाद हमने जो राइस है ना उसको भी डालना है, बट मुझे ख्याल आया कि मैंने नमक तो पहले डाला है अनियन फ्राई करने में, पर ये सारी क्वांटिटी बढ़ जाएगी राइस Chicken वगैरह, तो उसके इसका हिस्से का थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया। और फिर राइस डालने के बाद भी मैं एक आध मिनट तक अच्छे से भूनूँगी उसको और फिर पानी मिक्स करूँगी। तो इस तरह से टेस्ट अच्छा आता है। तो देखिए कुकर हमारा ऑलमोस्ट भरने वाला है, पानी डालने के बाद तो देखिए क्या हालत होती है।
तो चलिए राइस भी अच्छे से मसालों के साथ, चिकन के साथ हो चुके हैं। तो हम दो ग्लास में यहाँ पे पानी डालूँगी, अंदाजे से ही डाल रही हूँ, ऐसे कुछ ऐसा परफेक्ट मेज़रमेंट नहीं है। मैंने राइस भी नाप के नहीं लिए, अंदाजे से लेती हूँ। मेरी ये एक आदत बहुत ही ख़राब है, मैं मतलब मेज़रमेंट करना भूल ही जाती हूँ। हर बार सोचती हूँ अगर वीडियो बनाऊँ तो उसमें परफेक्ट मेज़रमेंट होना चाहिए, पर सालों से जो आदत पड़ी है अंदाजे से करने की काम, और वो अंदाज़ा सही भी निकलता है। तो इसी आदत में चलते मैंने कुछ राइस का मेज़रमेंट नहीं लिया और इसे दो ग्लास पानी डाल दिया और वही नाप से हो गया था। लास्ट में मैंने थोड़ा सा मतलब पानी आधा कप जितना डाला था। तो कुकर बंद करके मैं आ गई थी, कुछ ठीक करने थे, कबट गंदा हो रहा था कुछ, तो कपड़ों को तई लगाया। मैं पूरा का पूरा कबट एक साथ निकाल के नहीं करती हूँ, एक आध एक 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 पार्ट निकालती हूँ और कर लेती हूँ जब भी इस तरह से टाइम रहता है, क्योंकि पूरा कबट निकालना बहुत बोरिंग लगता है मुझे। तो छोटे छोटे हिस्सों में काम को बांट देने से काम बहुत इजी हो जाता है और बोरिंग भी नहीं होता है। मेरा तो ये एक्सपीरियंस है कम से कम। तो चलिए आज दो पार्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पे आके चेक किया तो इसमें तो स्टीम ही नहीं भर रही थी, विसल आ ही नहीं रही थी, तो मैंने कुकर खोल दिया और इसमें थोड़ा सा पानी डाला आधे कप जितना, और फिर उसको ढक के रख दिया स्लो स्लो गैस पे। तो उसके बाद पाँच मिनट के बाद हो चुका था। अब यहाँ पे आ गई हूँ मैं हॉल में, देखिए क्या हाल। देखिए हमारे टमू भाई ने पूरे हॉल में कितने खिलौने फैलाए हुए हैं, देख लीजिए।
It's natural. ऐसा होता है, आप भी छोटे थे तो आपका भी होता था बच्चा।
तो हमारा छोटू है कुकू, उसको थोड़ा सा मुंह से दूध निकल रहा था, दूध पीने के बाद उल्टा सोया था तो, तो टमू बोल रहा था एक डर्टी, तो मैं उसको समझा रही थी। तो चलिए हमारा पुलाव भी रेडी है, बहुत ही यम्मी बना था, कम मसालों में कम चीज़ों में भी एकदम यम्मी टेस्टी गर्मा गर्म पुलाव रेडी है। तो चलिए आप आ जाइए सब लोग।
उठाना है नहीं उठाना है आपको, नहीं करते टमू, ऐसा नहीं करते कान में।
No, no, no.
No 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 नहीं करते बेटा, डोंट टच here.
I'm just playing with painting.
नहीं उठाना आपको, नहीं उठाना।
तो चलिए ये था छोटा सा वीडियो हमारा, आपको कैसा लगा कमेंट में बताना, अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कई नई वीडियो में।